वेल्कम किट्स, आज हम पढ़ेंगे नाउन के बारे में, लेकिन नाउन को पढ़ने से पहले हमें पार्ट अफ इस्पीच के बारे में जानना बहुत जाला जबूरी है, तो पार्ट अफ इस्पीच होता क्या है? words in a sentence are divided into eight categories, को भी sentence बहुत सारे words से मिलकर के बना है, जिन words को हम eight category में divide करते हैं, according to their function in the sentence, तो sentence में हर word का कुछ ना कुछ functions होते हैं, तो उनको हम उस category में divide करते हैं, उसको बोलते हैं part of speech, वो गया noun, pronoun, यह होते हैं, different different part of speech, तो चलिए, अब हम यह देखते हैं, कि part of speech के कितने तरीके होते हैं, मतलब, how many kinds of part of speech, तो there are eight types of part of speech, कौन-कौन से हैं वो, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunctions and interjections, तो आज हम सबसे पहले किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, नाउन के बारे में, तो चलिए, वो देखते हैं, नाउन is the name of person, place, animal, thing or idea, तो नाउन is the name of person, place, animal, thing or idea, तो नाउन क्या है, किसी भी person का, place का, किसी भी animal, thing or कोई भी idea के name को हम क्या बोलते हैं, noun, मानिचे एक example ले लेते हैं, the name of this boy is Rohit, तो boy, boy एक person हो गया, एक लड़का है, कोई person हुआ वो, तो this is a noun, और Rohit क्योंकि उसका नाम है, तो ये भी हम noun की category में ही रखेंगे, ऐसे ही, जैप और idea हो गया, जैसे happiness, तो ये सारे चीजे मिलकर के, इनमे से कुछ भी हो चाहें, वो noun का name दिया हो, या इस तरीके से कोई भी place दी हो, वो आगया, noun के अंदर, अब हम पढ़ेंगे types of noun, तो वैसे तो five types, types के noun होते हैं, लेकिन फिलाल हम यहाँ पर इस वीडियो में किवर, च वो हम आपको आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे, तो चलिए, सबसे पहले हम common noun के बारे में पढ़ते हैं, it is a name given in general to every person or thing of same class or kind, ये क्या होता है, किसी भी person को या किसी भी thing को हम जरली कुछ नाम देते हैं, तो उसको एक class में हम उसको रखते हैं, किसी एक category में उसको हम रखते हैं, उसको हम बोलते है common noun, जैसे man, man का कोई भी नाम हो सकता है, लेकि man जो हो गया, वो commonly हम इसको man ही बोलते है, तो ये हो गया common noun, ये पार्थ, पार्थ, बहुत डिपरिंट डिपरिंट नेम्स के होते हैं, लेकिन पार्थ को हम common noun में गोली रखेंगे, अब है प् पर्टिकुलर चीज के बारे में बात करें, वो होता है proper noun, या किसी लड़के का नाम राम है, अब हम उस राम की बात कर रहे हैं, तो वो हो गया proper noun, फिके इस तरीके से, अब है collective noun, collective noun में क्या है, name given to a group of similar things of person, वह सरे things होते हैं, जब उनके group को हम कोई नाम दे देते हैं, ये किसी group को नेम देते हैं, वह सारे persons होते हैं, जिनके group को हम नाम दे देते हैं, तो वो collection, मतलब collectively जो हम किसी group को नेम देते हैं, वह हो गया collective noun, इससे singers के group को हम क्या बोलते हैं, coir, हम बोलते हैं, coir of singers, किसी मोतियों की माला को हम क्या बोलते हैं, string of pulse, तो ये हो गया coir और string यह कोई गोलड़ की है कोई इसलवर की है कोई आले की है कोई आयन की है कोई जैसे हमारे खाने की चीज़े रहे है शुकर ऑईल इन सबसे मलिया तो यह हो गया मटिज लाओ तो दिस इस अलबाउट दनाउस जो कि होते है फाइफ काईड्स में के हैं इस वीडियो में हम आपको से अगर आपको बहुत अच्छा लगा हो ये वीडियो तो प्लीज मेरे चानल को सब्स्क्राइब सब्सक्राइब